नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गेहूं के आटे से बनाए जाने वाले बहुत ही खस्ता छोटे-छोटे से बिस्किट की recipe, जिसे आप अक्सर मार्केट से ख़रीद के लाते होंगे, जो कि डब्बे में मिलता है। आज वही बिस्किट बनने वाला है, बस घर में पड़े दो से तीन सामानों से। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कप गेहूं का आटा। तो यहाँ पर आप एक कप, दो कप जितना भी गेहूं के आटे से बिस्किट बनाना चाहते हैं उस अनुसार से आप आटा ले सकते हैं। और एक कप का ही मात्रा में सारे चीज़ आपको दिखाऊंगी, यानी कि इतना आटा का ही नाप तोल सारे मैं बता देती हूँ। तो आप दो कप लेंगे तो इसी हिसाब से आप सारे चीज़ को ज़्यादा कर लीजिएगा। अब गेहूं के आटे एक कप हमारा है, आप देख पा रहे हैं, तो इस हिसाब से हमें चाहिए होगा उसका आधा से थोड़ा कम चीनी, यानी कि आप 200 ग्राम ले रहे हैं गेहूं का आटा तो उसमें आपको 50 ग्राम के जितना चीनी डालना होगा। चीनी बहुत ज़्यादा मीठा बिस्किट में अच्छा नहीं लगता है, बहुत ज़्यादा चीनी आप डालेंगे तो आपका जो बिस्किट है वो खाने में थोड़ा टाइट लगेगा। अब चीनी को डाल देना है मिक्सर जार में और इसमें एक से दो इलायची डाल दीजिए, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और अच्छे से चीनी को हमें बारीक पीस लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चीनी हमारा पीस चुका है। अब जितना हमारा चीनी था उससे थोड़ा सा कम हमें लेना है बटर। आप बटर के जगह पे चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपके पास बटर नहीं है तो आप घी में बना सकते हैं। तो कप में जहाँ तक चीनी था उससे थोड़ा सा एक आध चम्मच कम घी ले लीजिएगा या बटर ले लीजिएगा। यानी कि 50 ग्राम आप चीनी ले रहे हैं तो 40 ग्राम के इतना आपको इसमें घी या बटर डालना होगा। अब अच्छे से इसे पहले फेंटना है। घी भी आप ले रहे हैं तो भी आपको ये काम करना है, बटर ले रहे हैं तो भी आपको ये काम करना है, यानी कि फेंट के बहुत अच्छे से इसे सॉफ्ट करना है पहले। तो देखिए यहाँ पर बटर जो है बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब यहाँ इसमें डालना है हमें चीनी को। तो चीनी को पहले छानना है। तो छानने के लिए आप जार से चीनी को इस तरीके से छन्नी पर डालें और इसे छान लें। इससे क्या होगा, जो इसमें इलायची का छिलका वगैरह होगा, जो मोटा चीनी रह गया होगा वो अच्छे से निकल जाएगा। अब इसे हटा लीजिए और जो बारीक वाला पाउडर है उसका इस्तेमाल हमें बिस्किट के अंदर करना है। तो अभी क्या करना है कि चीनी और बटर को भी हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे से फेंट के एकदम क्रीम के जैसे इसे हल्का बनाना है। जब आप फेंटेंगे तो आप खुद ब खुद समझ जाएंगे, आपको फेंटते हुए महसूस होगा कि ये हल्का हो चुका है, एकदम सॉफ्ट सा आपको लगेगा। इस तरीके से जब आप चीनी और बटर को फेंट लेते हैं तो आपका बिस्किट बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेगा और खाने में कड़ा नहीं लगेगा। आप वीडियो को पूरा देखिए, एक बार वीडियो अच्छे से समझ जाएंगे और बिस्किट बनाना जान जाएंगे घर में, तो आप बनाना ज़रूर चाहेंगे कि हर हमेशा इस टाइप से बना के और रखा जाए।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है हमारा बटर और चीनी बहुत अच्छे से फेंट के एकदम हल्का हो चुका है। आपके पास वनीला एसेंस है तो आप इसमें एक आध दो ड्रॉप डाल सकते हैं और नहीं है तो आप इलायची से ही काम चला सकते हैं। इलायची का भी फ्लेवर बिस्किट के अंदर बहुत अच्छा आता है। अब इसके ऊपर फिर से हमें डालना है छन्नी को और इसमें डालना है आटा। तो यहाँ पर सारा गेहूं का आटा ही नहीं है फ्रेंड्स, आधा गेहूं का आटा है और आधा इसमें मैदा डाला है मैंने। पूरा गेहूं के आटे से यदि आप बनाते हैं तो बिस्किट इतना अच्छा नहीं बनेगा, थोड़ा मैदा ज़रूर डालिए। अब यहाँ पर डालना है एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर और एक दो चुटकी के जितना इसमें डालना है बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर से बहुत ही कम हमें बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करना होता है। और इसमें डालना है थोड़ा सा नमक, दो चुटकी नमक भी आप डालें। मीठे के साथ बिस्किट में खासकर नमक और चीनी दोनों ही डाला जाता है। अब क्या करना है कि बटर के साथ हमें ये आटा जो है इसे बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो मिक्स करने के लिए आप हाथ से इसे मिक्स कीजिए, हाथ से मिक्स कीजिएगा तो बहुत अच्छे से ये मिक्स होगा। आटा को जब आप मिक्स करते हैं और नाप तोल आप सही लेते हैं तो आपका जो आटा है इतना बटर के साथ बहुत अच्छे से गुथ जाएगा, बिल्कुल भी कम नहीं पड़ता है। और यदि आपको लगे फ्रेंड्स गूँथते हुए कि ये बहुत ज़्यादा सूखा है, अच्छे से गूँथ नहीं रहा है, तो आप इसमें एक आध चम्मच दूध डाल सकते हैं। तो देखिए हमारा आटा जो है कुछ इतना बन के तैयार हुआ है और आटा और मैदा दोनों ही इसमें इस्तेमाल की हूँ। आप सिर्फ आटा से बनाएंगे तो आधा कप सूजी आपको ज़रूर डालना होगा। अब आटा को दो भाग में इस तरीके से लोई बना लेती हूँ और एक को बेल के और हमें बिस्किट बनाना है और एक को फिर वापस से बेल के बिस्किट बनाना है। जो आटा आपका बचा हुआ है उसे फ्रिज के अंदर रखें, बाहर रखेंगे बहुत जल्दी मेल्ट होके एकदम गीला गीला सा हो जाता है। और जब आटा आप गूँथ लिए हैं तो पाँच मिनट फ्रिज में रख के उसके बाद ही आप बिस्किट बनाएं। बिस्किट बनाने के लिए एकदम पतला सा इसका रोटी के जैसे हमें बेल लेना है। अब आप बेक किस हिसाब से करते हैं, आप आपका जो ट्रे है बेकिंग ट्रे वो कितना बड़ा है तो उतना बिस्किट आप एक बार में कट करके और बेक कीजिए। एक बार में सारे बिस्किट को कट करके नहीं रखना है। चारों तरफ से बिस्किट जो है एक समान होना चाहिए, कोई मोटा कोई पतला नहीं होना चाहिए। अब चलिए हमारा जो बिस्किट है, बिस्किट बनने के लिए जो है ये बिला चुका है बहुत अच्छा से। और बिस्किट बेलने के लिए आप बटर पेपर का ही इस्तेमाल करें, इस पर क्या होता है चिपकता नहीं है बिस्किट हमारा। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये है कुकी कटर, तो आप इस शेप का बना सकते हैं, ऐसा शेप का बना सकते हैं। आप चाहें तो राउंड राउंड यानी कि गोल गोल बिस्किट कट कर सकते हैं। तो आप अपने पसंद से किसी भी शेप का बिस्किट बना सकते हैं। आपके पास यदि ये सब नहीं है तो आप घर में कोई भी डब्बा का जो ढक्कन होता है उससे भी बिस्किट को कट कर सकते हैं। छोटा-छोटा सा काटिएगा क्योंकि ये थोड़ा फूलता है, बिस्किट फूलेगा ना तो इसका साइज़ थोड़ा बड़ा होगा। तो यही वाले कटिंग से आज मैं कट कर रही हूँ, क्योंकि ये वाले कटिंग जो है ना वो आप लोगों को बहुत पसंद आया था। पहले भी मैंने वीडियो डाला है, लेकिन उसमें थोड़ा मसाला डाल के बनाई हुई थी। ये बिस्किट जो है एकदम प्लेन बिस्किट है और खाने में काफ़ी खस्ता ये बिस्किट बनेगा। तो जब भी आप बनाते हैं तो आटा मैदा दोनों का थोड़ा सा मिक्स करके ही डालिएगा, पूरा आटा नहीं डालना है। और यदि आप पूरा ही बिस्किट मैदा से बनाते हैं तो वो बिस्किट और भी ज़्यादा अच्छा बनता है, देखने में भी सफ़ेद और खाने में भी बहुत हल्का होता है। बिस्किट कट कर ली हूँ इतना सारा। अब सारे बिस्किट को निकाल के और ट्रे पर डालना है। तो यहाँ पर ट्रे तैयार करना है, इस टाइप का हमारे पास जाली है। अब जाली के ऊपर इस तरीके से फॉइल पेपर को बहुत अच्छे से चिपकाना है और चारों तरफ से इस तरीके से मोड़ते हुए इसे रैप कर देना है। देखिए, आप ये काम किसी भी घर में पड़े हुए स्टील का प्लेट होगा प्लेन सा, तो उसमें भी आप ये काम कर सकते हैं और बिस्किट को बेक कर सकते हैं। ये लगाने से क्या होता है, आपका बर्तन जो है वो काला नहीं पड़ता है, बर्तन जलता नहीं है। आप बिना फॉइल पेपर का भी बिस्किट बेक कर सकते हैं, लेकिन जब वो बेक होगा 20 से 25 मिनट तक तो वो स्टील का जो प्लेट होता है ना थोड़ा काला पड़ जाता है, इसके लिए इसे लगा देती हूँ। अब इसके ऊपर थोड़ा घी लगा के चिकना कर लेना है और थोड़ा-थोड़ा दूरी पे इसमें बिस्किट डाल देना है। एक बार में जितना बिस्किट आएगा उतना लगा देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें बिस्किट को थोड़ा-थोड़ा दूरी पे सेट करते हुए इस पे डालना है। बहुत ज़्यादा नज़दीक नज़दीक नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये बिस्किट फूलेगा थोड़ा तो एक दूसरे में सट जाएगा। तो चलिए सारे बिस्किट को इसी तरीके से लगा के फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, एक बार में हमारा इतना ही बिस्किट बिलाया था तो इतना बिस्किट बेक करने के लिए डाल देती हूँ। अब आप इसी तरीके से बना लीजिएगा, सिर्फ आपको बनाने का तरीका बता रही हूँ। यहाँ पर आप कोई भी पुराना सा कढ़ाई ले लें, उसके अंदर एक स्टैंड डाल दें और इसे 10 मिनट तक अच्छे से गर्म होने दें। कढ़ाई को आँच कम रखिएगा गैस का। देखिए कढ़ाई हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। ढक्कन हटा के तुरंत ही ट्रे को रख दें और ढक दें। 15 मिनट तक बिस्किट को एक तरफ से अच्छे से बेक होने दें। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए। फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करने के बाद छोटा सा जो घंटी है उसे भी दबाइएगा और ऑल पे भी क्लिक कीजिएगा। 15 मिनट हो चुका है, अब सारे बिस्किट को हमें दूसरे तरफ पलट देना है। इससे क्या होगा कि दोनों तरफ से बिस्किट में बहुत ही प्यारा सा कलर आएगा। आप चाहें तो बिना पलटे हुए भी रख सकते हैं, लेकिन जब आप इसे दूसरे तरफ से भी थोड़ा सा बेक कर लेते हैं तो इसका कलर बहुत ही सुंदर आएगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। आपको ये नहीं लगेगा कि ये बिस्किट पका हुआ नहीं है। ऐसे तो ये पक जाता है एक साइड से भी बेक करके।
तो सारे बिस्किट को इस तरीके से पलट दिया है मैंने दूसरे तरफ से और ढक्कन लगा के पाँच मिनट और इसे बेक होने देना है। गैस के आंच को लो करके पाँच मिनट इसे पकाना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिस्किट हमारा बनके तैयार हो चुका है, इसे निकाल ली हूँ और देखिए एक एक बिस्किट हमारा बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है, बहुत अच्छे देख पा रहे हैं दोनों तरफ से कितना अच्छा इसका कलर है। तो सारा बिस्किट को आप उठाते जाएं और रखते जाएं और जो बाकी का बिस्किट है उसे भी कढ़ाई अभी गर्म ही है आपका, तो फिर से इसमें लगा दे ट्रे में और बेक कर लें। झटपट से बन जाता है। एक बार आपको सिर्फ ये काम करना है ना कि आँच थोड़ा सा कढ़ाई को गर्म कर लें और ट्रे में अपना बिस्किट सजाएं और बिस्किट बन के आपका तैयार हो जाता है। बिस्किट ठंडा हो चुका है, आपको एक बिस्किट तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स कितना खस्ता है, देखिए है ना, बहुत ही ज़्यादा खस्ता, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है ये बिस्किट। इसे अच्छे से ठंडा करके उसके बाद आप कोई भी डब्बा में इसे बंद करके महीनों स्टोर करके खा सकते हैं। होममेड बिस्किट है, ये ख़राब नहीं होगा और खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है। तो फ्रेंड्स, अच्छा लगा होगा वीडियो तो आप भी इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई recipe के साथ। Thank you.